Hello everyone, I am Aarti, welcome again my YouTube channel Aarti English classes. आज अगेन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ इंपॉर्टेंट फ्रेजेस जो हमारी डे टू डे लाइफ में काफ़ी इंपॉर्टेंट है और उनको हम काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं, but just because of the lack of their knowledge हम उनको यूज़ नहीं कर पाते हैं अपनी डेली conversation में। तो अगर आपके साथ में भी यही प्रॉब्लम है तो वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है। आज मैं आपको थ्री ऐसे इंपॉर्टेंट फ्रेजेस बताने वाली हूँ जो कि हम डे टू डे लाइफ में ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की video without wasting any time. Let's begin. तो पहला फ्रेज है होश उड़ जाना। होश उड़ जाने के लिए हम फ्रेज यूज़ करेंगे फ्रीक आउट, राइट। तो इसके लिए हम फ्रेज यूज़ करने वाले हैं फ्रीक आउट ऑन, एंड हम ऑन के बाद यूज़ करेंगे वर्ब फोर्थ, मीन्स वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। तो चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है, यह सुनकर मेरे होश उड़ गए। पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है एंड हम फ्रीक को ही according to the tense use करने वाले हैं। तो पास्ट में हम वर्ब की सेकेंड फॉर्म यूज करते हैं। I freaked out on hearing it, right. I freaked out on hearing it, right. तो सेंटेंस है I freaked out on hearing it. Next देखिए, मुझे देखकर उसके होश उड़ जाएंगे। ये फ्यूचर का है, will shall and verb की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। तो चलिए बना लेते हैं। ये ही सबसे पहले ये वाली क्लोज आएगी, अ, उसके होश उड़ जाएंगे, ही will freak out, क्योंकि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगनी है। He will freak out on seeing me, he will freak out on seeing me, right. तो सेंटेंस हो गया he will freak out on seeing me. Next देखिए, क्या हुआ, तुम्हारे होश क्यों उड़े हुए हैं, राइट। तो यहाँ पे मैंने दो सेंटेंस लिखे, क्या हुआ पास्ट इंडेफिनिट का है और तुम्हारे होश क्यों उड़े हुए हैं, इसे हम बनाएंगे प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में। तो what happened, right, what happened, why are you freaking out. अब देखिए हमारे पास आउट के बाद कोई वर्ब नहीं है तो इसलिए हम सेंटेंस को फ्रीक आउट पर ही छोड़ देंगे। What happened, what, why are you freaking out, right. तो सेंटेंस हो गया what happened, why are you freaking out, तुम्हारे होश क्यों उड़े हुए हैं। होप समझ में आ गया होगा ये आपको। देखिए होश उड़ जाना एक अलग बात है और किसी के होश उड़ाना वो एक अलग बात है, राइट। तो होश उड़ जाना जब भी आपको यूज़ करना है तो तब आपको यूज़ करना है freak out on and after that verb की फोर्थ फॉर्म। होप समझ में आ गया होगा ये आपको। तो चलिए नेक्स्ट फ्रेज देखते हैं। नेक्स्ट फ्रेज है गिला शिकवा, है ना। मीन्स जब किसी से हमें कोई कंप्लेन होती है तो उसे गिला शिकवा कहा जाता है, राइट। तो इसके लिए हम यूज करते हैं grudge against, that is grudge against, right. तो चलिए एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। एग्जाम्पल है, मुझे उससे कोई गिला शिकवा नहीं है। तो प्रेजेंट का सेंटेंस है ये, और देखिए यहाँ पे किसी चीज़ के होने की बात हो रही है, तो आपको पता होगा जहाँ पे किसी चीज़ के होने की बात होती है प्रेजेंट में हम हैज़ have का यूज़ करते हैं एंड पास्ट में हम हैड का यूज़ करते हैं, तो वही हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो फर्स्ट एग्जाम्पल देखिए, मुझे उससे कोई गिला शिकवा नहीं है। अब देखिए उससे, अ, जेंडर नहीं पता कौन है, किसी लड़की से गिला शिकवे होने की बात हो रही है या फिर किसी लड़के से गिले शिकवे होने की बात हो रही है, तो आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं अकॉर्डिंगली। तो ये हो जाएगा I have, चूंकि प्रेजेंट का मैंने आपको बताया आई के साथ हैव यूज होता है। I have no grudge, right, I have no grudge against him और हर, राइट। तो सेंटेंस हो गया है I have no grudge against him और हर। अब देखिए हम इसको डोंट से भी बना सकते हैं, आई डोंट हैव ऐसे भी बना सकते हैं। आई डोंट हैव, जब हम डोंट का यूज करेंगे तो तब नो नहीं आएगा, तब यहाँ पे एनी आएगा। I don't have any grudge against him और हर। होप समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए, तुम्हें मुझसे कोई गिला शिकवा है क्या? अब ये हम, ये भी हम ऐसे ही बनाने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे हम हेल्पिंग वर्ब को स्टार्टिंग में यूज करेंगे क्योंकि क्या है सेंटेंस में। डू यू हैव, ये तो आप ऐसे बना लीजिए, दो तरीके से बना देंगे इसको भी हम। सबसे पहले हम डू से स्टार्ट कर लेंगे सेंटेंस को। Do you have any grudge against me, right, क्योंकि तुम्हें है क्या, कोई सिकवे की बात हो रही है। Do you have any grudge against me, या फिर have you any grudge against me, दोनों तरीके से बना सकते हो आप, राइट। तो सेंटेंस है do you have any grudge against me. Hope समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। मुझे अपने भाग्य से कोई गिला शिकवा नहीं है। पास्ट में भी बना सकते हैं, अगर आपको पास्ट में बनाना होता बस जस्ट आपको हेड का यूज करना है, ठीक है। तो चलिए इसको बना लेते हैं। मुझे अपने भाग्य से कोई गिला शिकवा नहीं है। I have no grudge against my destiny, right, I have no grudge against my destiny. Sentence हो गया I have no grudge against my destiny. या फिर आप इसको यहाँ पे डोंट से भी बना सकते हैं, I don't have any grudge, तो डोंट के साथ हम लगाएंगे any, I don't have any grudge against my destiny. बहुत ही सिंपल सा है, बस पता होना चाहिए कि हम इसके लिए क्या फ्रेज यूज करते हैं। होप समझ में आ गया होगा ये आपको। तो चलिए नेक्स्ट फ्रेज कर लेते हैं। नेक्स्ट फ्रेज देखते हैं। नेक्स्ट फ्रेज है पाला पड़ना। अब देखिए ये जो मैंने फर्स्ट सेंटेंस यहाँ पे लिखा है, इसे मैं आपको तीन तरीके से बताने वाली हूँ कि आप इसको तीन तरीके से कैसे बना सकते हैं। मीन्स हम सेम सेंटेंस में अलग अलग फ्रेज यूज करके इसको बना सकते हैं। बट अभी पाला पड़ने के लिए आप इतना याद रखिएगा कि इसके लिए हम यूज करते हैं एनकाउंटर। तो फर्स्ट सेंटेंस देखिए, इस बार तुम्हारा पाला मुझसे पड़ा है, ठीक है। तो मुझसे पड़ा है, प्रेजेंट परफेक्ट में ही बनेगा ये सेंटेंस। तो दिस टाइम, दिस टाइम को हम स्टार्टिंग में यूज करेंगे। This time you have encountered me, right, ऐसे हम इसको यूज करेंगे। This time you have encountered me, right. तो सेंटेंस है this time you have encountered me, इस बार तुम्हारा पाला मुझसे पड़ा है। नेक्स्ट देखिए, you are dealing with me this time, right, you are dealing with me this time, right. तो सेकंड सेंटेंस है you are dealing with me this time, इस बार तुम्हारा पाला मुझसे पड़ा है। एक और तरीका देख लेते हैं सेंटेंस को बोलने का, तो वो हो जाएगा दिस टाइम, दिस टाइम को हम स्टार्टिंग में यूज करेंगे। This time you have met your match, right, this time you have met your match.
Right तो सेंटेंस है this time you have met your match. अब देखिए जरूरी नहीं है कि यहाँ पे हम दिस टाइम को स्टार्टिंग में ही यूज करें, इसे हम लास्ट में भी यूज कर सकते हैं, ऐसे भी कह सकते हैं you have met your match this time. तो ये तीन तरीके से आप सेंटेंस को बोल सकते हो, this time you have encountered me, you are dealing with me this time, या फिर दिस टाइम को स्टार्टिंग में this time you are dealing with me. Next तरीका हम यूज कर सकते हैं this time you have met your match, right. Hope समझ में आ गया होगा आपको। एंड ये तो बहुत बार हम अपनी लाइफ में यूज करते हैं, ये तो एज इट इज आप लर्न कर लीजिएगा। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, गलत आदमी से पाला पड़ गया तुम्हारा इस बार, ये भी प्रेजेंट परफेक्ट में ही बनाएंगे। तो दिस टाइम को आप स्टार्टिंग में भी यूज कर सकते हो एंड लास्ट में भी यूज कर सकते हो। तो स्टार्टिंग में यूज कर लेते हैं दिस टाइम को। This time you have encountered a wrong person, right? This time you have encountered a wrong person, right? तो सेंटेंस है दिस टाइम, कोमा लगाएंगे, this time, this time you have encountered a wrong person, या फिर हम डीलिंग के साथ भी यूज कर सकते हैं इसको, this time you are dealing with a wrong person, got it. दोनों तरीके से यूज होता है, डीलिंग विद का भी यूज कर सकते हैं एंड एनकाउंटर का भी आप इसमें यूज कर सकते हैं, राइट। तो होप समझ में आ गया होगा सारा आपको। तो तीन फ्रेज कवर कर लिए हमने इस वाली वीडियो में एंड तीनों फ्रेज ऐसे हैं जो हम अपनी डे टू डे लाइफ में काफ़ी यूज़ करते हैं। होप समझ में भी आ गया होगा आपको सारा एंड ये वीडियो में भी आपके लिए हेल्पफुल होगी एंड आप डे टू डे लाइफ में इन सबको यूज़ भी कर पाओगे। तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.